स्वास्थ्य और सेहत का खजाना आज हम बनाएंगे सहजन फली की बहुत ही अमेजिंग सुपर डुपर डिलीशियस सब्जी एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में।
तो हेलो माय लवली फ्रेंड्स, मैं हूँ रिंकू और स्वागत है आपका मेरे चैनल APNA KITCHEN में। तो चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मजेदार सी रेसिपी को।
तो हम सभी जानते हैं सहजन ड्रमस्टिक या फिर मुनगा हमारे हेल्थ के लिए अमृत से कम नहीं है। इनफैक्ट अमृत ही है। इसे खाने की सलाह डॉक्टर भी देते हैं क्योंकि इसको खाने के एक नहीं हज़ारों फायदे हैं। ये अनेक प्रकार की बीमारियों को दूर करता है और हमारे बॉडी इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करता है। तो इसको ना कई लोग खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। तो वही सोच करके मैं आज आपके लिए सहजन की ऐसी डिलीशियस रेसिपी बनाना बताऊँगी जिनको सहजन नहीं पसंद है ना, गारंटी से कहती हूँ फ्रेंड्स, वो भी उंगलियाँ चाट चाट करके खाएंगे और हर बार आपसे सहजन बनाने के लिए कहेंगे क्योंकि ये हमारे हेल्थ के लिए अमृत ही है, समझिए। तो इसके लिए मैंने आधा कप चने दाल को रात भर पानी में भिगा दिया था। चना दाल बिल्कुल अच्छे से फूल गया था तो मैंने इसको अच्छे से साफ पानी से धो करके छान लिया है। ये फूल करके एक कप हो गया है, मतलब मैंने आधा कप भिगाया था तो ये फूल करके एक कप हो गया है। यहाँ पे मैंने 300 ग्राम सहजन फली को बढ़िया से छील करके धो लिया है। सहजन फली को अच्छे से छीलिएगा, मतलब एक भी इस पर जो हरा वाला पोर्शन होता है ना, मतलब इसका जो छिलका होता है वो नहीं रहना चाहिए, नहीं तो सब्जी में कड़वापन आने लगेगा। तो इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, सहजन फली को अच्छे से छील करके लीजिएगा। अगर आपको सहजन छीलने का तरीका जानना हो तो मैंने एक वीडियो पोस्ट किया है मेरे चैनल पर, जा करके देख सकते हैं कि सहजन को कैसे छीलते हैं। अब हम क्या करेंगे, एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें चना दाल ऐड कर देंगे और सहजन को ना अभी साइड में रखेंगे। अब हम दाल में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। नमक का इस्तेमाल हम आगे भी करेंगे तो इसलिए नमक यहाँ पे ध्यान से डालिएगा दाल के स्वाद के अनुसार। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो जिस कप से हमने दाल मापा था उसी कप से मैंने यहाँ पे डेढ़ कप पानी लिया है, मतलब एक कप दाल के लिए हमें यहाँ पे डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल करना है। नमक और हल्दी को अच्छे से दाल में मिला लेंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा करके इसको डायरेक्ट गैस पर चढ़ा देंगे। अब इसे हाई फ्लेम पर दो सीटी दिलाएंगे, उसके बाद गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जब प्रेशर अपने आप से रिलीज हो जाएगा तब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन हटाएंगे। तो जब तक दाल सीटी दे रही है तब तक फटाफट हम मसाला पेस्ट बना लेते हैं। इसके लिए एक मिक्सर जार में डाल देंगे आठ से दस छीली हुई लहसुन की कलियां। लहसुन इसमें ज़्यादा मात्रा में डालिएगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर इसमें डाल देंगे पाँच से छः हरी मिर्च। हरी मिर्च इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है, लेकिन अगर आपको हरी मिर्च ना पसंद हो तो लाल सूखी मिर्च भी यूज कर सकते हैं। एक इंच कटे हुए अदरक के टुकड़े, एक मीडियम साइज़ का रफली चॉप किया हुआ प्याज, एक मीडियम साइज़ का रफली चॉप किया हुआ टमाटर, एक चम्मच मोटे दाने वाला काला सरसों, आधा चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, बारह से पंद्रह काली मिर्च के दाने। थोड़ा सा पानी डालेंगे और जार का ढक्कन बंद कर कर मसालों को पीस लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं। अब मैं आपको सबसे पहले मसालों का टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं, मसालों को हमें दरदरा बिल्कुल भी नहीं पीसना है, ऐसे एकदम महीन पीसना है। तो ये हमारा मसाला पेस्ट बन के रेडी है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं दाल की तरफ।
तो कुकर ने दो सीटी दे दिया था तो मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया था। जब अपने आप से प्रेशर रिलीज़ हो गया था ना, तब मैं प्रेशर कुकर का ढक्कन यहाँ पे हटा रही हूँ। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, दाल हमारा खूब अच्छे से कुक हो गया है। मतलब दाल को हमें गलाना नहीं है एकदम से, बस दाल हमारा हंड्रेड परसेंट तक कुक हो जाए, बस उतना ही हमें पकाना। मतलब दो सीटी में ये खूब अच्छे से कुक हो जाता है। अब एक कढ़ाई में ले लेंगे दो बड़ा चम्मच तेल और तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे सहजन फली। सहजन फली को हम क्या करेंगे, चार से पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे, या फिर यूँ कहें इसे हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसके ऊपर बढ़िया से गोल्डन लेयर ना आ जाए। यहाँ पे एक ज़रूरी बात, आप लोगों के मुझे इतने कमेंट आते हैं कि जब भी हम sahjan ki sabji बनाते हैं सब्जी कड़वी बनती है, अच्छी बनती नहीं है, तो खाएँ कैसे। तो फ्रेंड्स मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप दे रही हूँ, sahjan ki sabji आप कैसे बनाएंगे तो सब्जी कड़वी नहीं बनेगी। तो सबसे पहला काम ये करिए कि sahjan ki sabji को छीलते समय, मतलब सहजन फली को छीलते समय उसका छिलका बहुत ही अच्छे तरह से हटाइएगा, मतलब बिल्कुल भी उसके ऊपर छिलका नहीं रहना चाहिए। और दूसरी बात, सहजन को इस तरीके से फ्राई करके बनाइए। सहजन को फ्राई कर लेने से ना क्या होता है, जो इसमें थोड़ा बहुत कच्चापन होता है, इसमें जो कड़वाहट होता है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है और इसमें एक बहुत ही बढ़िया सौंधा सौंधा सा फ्लेवर आ जाता है, जिससे कि सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और बहुत अच्छी सब्जी बनकर तैयार होती है। तो इस टिप को फॉलो करिएगा, आपकी sahjan ki sabji बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी। आई होप ये टिप आपको बहुत पसंद आया होगा। और हाँ, आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचिएगा कि सहजन को फ्राई करने में बहुत ज़्यादा तेल लगता है, बिल्कुल भी ज़्यादा तेल सोखता नहीं है सहजन। आप देख ही सकते हैं मैंने जितना तेल डाला था थोड़ा सा तेल कम हुआ है, पूरा तेल बचा हुआ है। तो बेफिक्र होकर सहजन को फ्राई करें। अब हम इसमें डाल देंगे पाँच फोरन, मतलब जो बचा हुआ तेल है ना उसी तेल में डाल देंगे पाँच फोरन। तो मैंने यहाँ पे आधा चम्मच पाँच फोरन यूज किया है। पाँच फोरन पाँच साबुत मसालों का मिक्सचर होता है, जैसे मेथी, कलौंजी, अजवाइन, जीरा और सौंफ। कहीं पे जीरा के जगह पर सरसों, मतलब काला सरसों भी डाल दिया जाता है। पाँच फोरन इस रेसिपी में बहुत ही अच्छा टेस्ट लेकर आता है और ये हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। पाँच फोरन जैसे ही हल्का सा भुन जाएगा फिर इसमें डाल देंगे पिसा हुआ मसाला पेस्ट। जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो नमक यहाँ पे मसालों के स्वाद के हिसाब से डालिएगा, क्योंकि हमने दाल में भी नमक का इस्तेमाल किया था, तो यहाँ पे नमक ध्यान से डालें। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे लो फ्लेम पर ढक करके 10 से 12 मिनट तक पकाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, इन मसालों को हमें खूब अच्छे से पकाना है। जितने बढ़िया से इन मसालों को आप पकाए रहेंगे उतना ही ज़्यादा डिलीशियस हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहिएगा ताकि मसाले चारों तरफ अच्छे से कुक हों और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो 10 से 12 मिनट हो गए मुझे मसालों को पकाते हुए लो फ्लेम पर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसमें से ऑयल सेपरेट होने लगा है और मसालों का टेक्सचर आप देख सकते हैं पूरी तरह से चेंज हो गया है और इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो इसका मतलब मसाले हमारे खूब अच्छे से भुन गए हैं। तब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए सहजन। सहजन को मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढक कर लो फ्लेम पर दो मिनट तक भून लेंगे ताकि मिर्च मसालों का फ्लेवर सहजन के अंदर भी खूब अच्छे से चला जाए। तो यहाँ पे दो मिनट हो गए मुझे सहजन को मसालों के साथ भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें खूब अच्छे से भुन गए हैं। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे उबाले हुए दाल, मतलब जिसको हमने उबाल कर रखा था।
पानी के साथ ही ऐड कर देंगे अच्छे से क्लीन करते हुए। और अब हम क्या करेंगे, दाल को भी इन सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके 10 मिनट तक पकाएँगे। इसमें एक्स्ट्रा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। दाल का जो पानी है ना, उसी पानी से इस सब्जी को बनाएंगे। तो इसे ढक देते हैं 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर।
फ्रेंड्स, एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो 10 मिनट हो गए मुझे इसे लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, वाह लुक एट this friends, हमारी सुपर टेस्टी और बहुत ही हेल्दी drumstic करी यानी कि sahjan ki sabji बन के रेडी है, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे ढककर 2 से 3 मिनट ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि हरा धनिया का फ्लेवर इसमें अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी सहजन चना दाल की बहुत ही अमेजिंग सब्जी एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट मैं क्या बताऊं, वाह बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। तो जिनको सहजन फली नहीं पसंद है ना फ्रेंड्स, एक बार इस तरीके से sahjan ki sabji बनाकर देखना, उनको भी बहुत पसंद आएगी और सब उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो मेरे कहने पर एक बार इस तरीके से चना दाल के साथ sahjan ki sabji घर के बेसिक मसालों का यूज करके एकदम हेल्दी तरीके से बनाकर देखना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज़ देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई यूनिक और बहुत ही डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.